नमस्कार दोस्तों, मैं इंजीनियर मुन्ना आपको स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल munnababu mixing पर। और आज जो मैं बताने वाला हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूं, जो कि हम जो अपने गांव देहात या शहर में जो घर बनाते हैं और जिस घर में हम कॉलम का यूज करते हैं वो कौन सा आपका उसको क्या बोलते हैं, और जिस पहले के ज़माने में जो घर बनाए जाते थे बिना कॉलम के बनाते थे, बनाए जाते थे उसको क्या बोलते हैं, वो चीज़ के बारे में सारी जानकारी मैं आप लोग को देने वाला हूं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें, और हाँ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि जब भी मैं इस प्रकार का वीडियो बनाऊं जिसमें घर के बारे में नॉलेज हो, रोड के बारे में नॉलेज, सारी नॉलेज मैं सारी जानकारी ऐसी वीडियो में बना कर देता रहता हूं कि आप अपने घर को बर्बाद होने से कैसे बचाएं। तो इस सारे चीज़ को मैं आज बताने वाला हूं। तो आप हमारे चैनल पर नए हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और कमेंट भी करें ताकि मुझे पता चले कि कौन से चीज़ पर आपको वीडियो बनाना है। तो चलिए मैं बताता हूँ कि जो हम अपने गांव देहात में जो घर बनाते हैं जिसमें कॉलम देते हैं उसको क्या बोलते हैं, जिसमें कॉलम नहीं देते हैं उसमें क्या बोलते हैं। तो जैसा कि आप जान रहे हैं कि जिसमें हम कॉलम देते हैं उसको आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर बोलते हैं, और जिसमें हम कॉलम नहीं देते हैं उसको हम बोलते हैं ब्रिक Load Bearing स्ट्रक्चर। तो जैसा कि जिसमें हम कॉलम देते हैं तो उसका जो प्रोसेस होता है उसमें पहले प्लिंथ करते हैं, जैसा कि आप यहाँ इधर में दिखाइए सर, हर जगह में प्लिंथ किया गया है। प्लिंथ करने के बाद उसमें ब्रिक वर्क किया जाता है, इसके बाद कॉलम का कास्टिंग होता है। तो आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर दो प्रकार से मतलब लोग करते हैं, लेकिन जनरली आपको पहले प्लिंथ के बाद पूरा कॉलम खड़ा करके इसके बाद स्लैब कास्टिंग कर लेना चाहिए, इसके बाद ब्रिक वर्क करना चाहिए। लेकिन देहात में अक्सर क्या होता है कि प्लिंथ करने के बाद ब्रिक वर्क करते हैं, इसके बाद कॉलम की कास्टिंग करते हैं और इसके लिंटल लेवल तक लिंटल बीम धारते हैं, इसके बाद ऊपर रूफ लेवल तक करके रूफ लेवल तक करके पूरा स्लैब का कास्टिंग कर देते हैं। तो ये हमारा होगा आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर। और जो मेरा Load Bearing स्ट्रक्चर होता है इसमें सिर्फ उसका जो फुटिंग में आपका बोल्डर से जोड़ा जाता है, पत्थर से जोड़ा जाता है और उसमें मोरंग से जोड़ के उसका फुटिंग खड़ा किया जाता है। इसके बाद ब्रिक वर्क किया जाता है, ब्रिक वर्क करने के बाद डायरेक्ट उस पर स्लैब का कास्टिंग किया जाता है। तो चलिए मैं बताता हूँ कि इसका यूज क्या क्या। और जो आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर है उसको कॉलम स्ट्रक्चर भी बोलते हैं, और जो आपका Load Bearing स्ट्रक्चर है उसको हम ब्रिक स्ट्रक्चर भी बोलते हैं, ब्रिक लोड स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। तो इसका उपयोग कहाँ हम करते हैं, तो इसका ज़्यादातर उपयोग हम देहात में भी करते हैं और शहर में भी करते हैं। लेकिन Load Bearing का आरसीसी का देहात शहर दोनों जगह उपयोग आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर का होता है। और आपका जो Load Bearing स्ट्रक्चर है बहुत कम पहले के ज़माने में होता था, लेकिन अब बहुत कम होता है। और इसका जो वॉल कंस्ट्रक्शन मतलब पहले क्या काम होता है, तो जो हमारा आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर है उसमें सबसे पहले आपका फुटिंग होता है, फुटिंग में फिर बीम होता है, बीम के बाद कॉलम होता है, ये सारी चीज़ होता है। इसके बाद हम स्लैब कास्टिंग करते हैं। लेकिन हमारा जो Load Bearing स्ट्रक्चर होता है उसमें पहले ब्रिक वर्क होता है, इसके बाद स्लैब का कास्टिंग होता है। और तीसरा चीज़, इसका जो थिकनेस ऑफ वॉल, माने वॉल का थिकनेस कितना होता है, तो इसमें जो आरसीसी स्ट्रक्चर में कॉलम बीम की साइज बढ़ती नहीं है, हमेशा साइज बढ़ती नहीं है अगर आप पहले कास्टिंग कर दे तो। और और जो हमारा Load Bearing स्ट्रक्चर है इसमें कॉलम होता ही नहीं है, सिर्फ आपका ब्रिक वर्क करने के बाद डायरेक्ट आपका कास्टिंग कर दिया जाता है। और इसका जो साइज है वो बढ़ते घटते रहता है, दीवार का साइज इसका बढ़ते घटता है। जैसे जैसे इसका मतलब अगर आप एक से दो तलाक पर जाएंगे तो उसका जैसे जैसे हाइट बढ़ेगा उसका वॉल का साइज बढ़ते जाता है। तीसरा लेंथ ऑफ वॉल, कितने भी मतलब जो लेंथ ऑफ वॉल मतलब कितना लंबा दीवार दे सकते हैं। तो आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर मतलब जिसमें आप कॉलम देते हैं उसको आप कितना मंजिल तक, शहर में देखते होंगे सौ मंजिल दो सौ, मतलब कॉलम जो आरसीसी स्ट्रक्चर में जो हम कॉलम देते हैं कॉलम के सहारे हम बहुत मंजिल तक ले जा सकते हैं। लेकिन जो जो मेरा Load Bearing स्ट्रक्चर होता है उसको हम एक से दो तला तक, ऐसे मैं कहूँगा कि एक तला तक ही करें, ऐसे तो मैं बोलूँगा कि करे ही नहीं। तो इसका लिमिट होता है, Load Bearing स्ट्रक्चर का लिमिट होता है। इसके बाद फ्लेक्सिबल प्लानिंग एंड डिजाइनिंग के अनुसार फ्लेक्सिबल कौन होता है, तो जो मेरा आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर होता है जिसमें मैंने हम कॉलम देते हैं वो हमारा फ्लेक्सिबल होता है। आ, इसका जो वॉल का पोजीशन है हम चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन जो हमारा Load Bearing स्ट्रक्चर है वो फ्लेक्सिबल नहीं होता है, उसमें किसी का पोजीशन हम चेंज नहीं कर सकते हैं। और सो सॉइल कंडीशन मतलब कौन सी ज़मीन पे मैं Load Bearing बना सकता हूँ, कौन सा ज़मीन पर हम आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर बना सकते हैं। तो किसी प्रकार का ज़मीन हो वहाँ पे हम आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर का वर्क कर सकते हैं, लेकिन Load Bearing स्ट्रक्चर के लिए हमको हार्ड सॉइल की ज़रूरत है, वहीं पे हम Load Bearing स्ट्रक्चर कर सकते हैं। इसके बाद अर्थक्वेक आता है। अर्थक्वेक अर्थक्वेक मतलब जब कभी कभी भूकंप आए, कहीं कहीं कंपन आए, तो जो मेरा कॉलम पर घर खड़ा होगा, मतलब कॉलम से जो घर बनेगा आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर, उस पर ज़्यादा इफेक्ट नहीं आता है। लेकिन Load Bearing स्ट्रक्चर में आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, बर्बाद हो, आपका घर ढह भी सकता है। इसलिए जब भी आप अपने घर को बनाएं तो कॉलम पर ही बनाएं, ताकि आपका अब फ्लोर एरिया कॉलम से आपका क्या होता है, बहुत कम एरिया में ज़्यादा रूम बना सकते हैं, लेकिन Load Bearing स्ट्रक्चर में ब्रिक वर्क में आप ज़्यादा एरिया में कम घर बनता है। इसके बाद एक्सकवेशन, एक्सकवेशन मतलब उसकी खुदाई, फुटिंग की खुदाई भी आप कम कर सकते हैं, लेकिन जो आती है मेरा Load Bearing स्ट्रक्चर है जिसको हम ईंट से बना, सिर्फ ईंटा से बनाते हैं, उसमें पहले हम लोग देखते हैं दावा खानते थे, तो उसमें बहुत ज़्यादा खुदाई किया जाता है। इसके बाद हमारा आता है मटेरियल रिक्वायर्ड, इसमें मटेरियल क्या क्या, तो जो हमारा आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर है इसमें मटेरियल बहुत कम लगता है, और जो मेरा Load Bearing स्ट्रक्चर है उसमें मटेरियल बहुत ज़्यादा लगता है। इसके बाद सीमेंट एंड स्टील का रिक्वायर्ड, तो जो मेरा आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर होता है उसमें सीमेंट स्टील कम लगता है, और Load Bearing स्ट्रक्चर में सीमेंट तो लग, सीमेंट थोड़ा मोड़ा लगता है, लेकिन सरिया का तो उसमें यूज होता ही नहीं, स्टील का यूज होता ही नहीं। इसके बाद लेबर रिक्वायर्ड, कम लेबर से इसमें हम जो आरसीसी स्ट्रक्चर है उसमें हम कम लेबर से काम चला सकते हैं, लेकिन इसको हमारा स्किल्ड लेबर चाहिए, जानकार लेबर चाहिए। लेकिन Load Bearing स्ट्रक्चर में लेबर भी ज़्यादा चाहिए और उसमें अनस्किल्ड लेबर भी चलता है और स्किल्ड लेबर भी चलता है। और इसके बाद हमारा होता है हाइट, कितना हाइट तक बना सकते हैं, मतलब जो आरसीसी जिसमें हम कॉलम देते हैं उस घर को कितना हाइट, उस घर को हम कितना भी हाइट तक ले जा सकते हैं बिंदास कॉलम पर। लेकिन जो हम ईंट सिर्फ ईंट से जोड़ाई करते हैं उसको हम एक तला से ज़्यादा नहीं ले जा सकते हैं। और मैं तो सलाह दूँगा कि बिना आप कॉलम का घर न बनाए तो ही अच्छा रहेगा। इसके बाद कंटिलेवर एलिमेंट, मतलब कॉलम या बीम में कंटिलेवर आसानी से हम दे, जो घर माने आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर में जो घर हम कॉलम से बनाते हैं उसमें हम कंटिलेवर आराम से दे सकते हैं। लेकिन Load Bearing स्ट्रक्चर में शॉर्टर स्पान में, मतलब जैसा कि अब इसे है ना, तो शॉर्टर स्पान में दे सकते हैं। इसके बाद लाइफ, मतलब जो हम घर कॉलम पर बनाते हैं उसका लाइफ कितना होता है, तो जो घर हम अपने कॉलम पर बनाते हैं जैसे आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर, उसका लाइफ बहुत ज़्यादा होता है, बहुत मजबूत। अगर अच्छे से काम किया गया हो, उसमें सही उसमें क्वांटिटी दिया हो, सही क्वालिटी दिया हो, सही से रेशियो यूज किया गया हो, तो बहुत दिन तक चलेगा। लेकिन हमारा जो Load Bearing स्ट्रक्चर है उसका लाइफ बहुत कम होता है। इसके बाद आता है कॉस्ट, तो जो मेरा इसका इकोनॉमिक कॉस्ट बहुत कम होता है आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर का, और उसका जो आ, आपका आती है Load Bearing स्ट्रक्चर उसका टू स्टोरी तक रहता है। तो ये सारी जानकारी थी, आपको मैं बता दिया कि मेरा कौन सा घर बेस्ट होगा। तो आपका जो घर बेस्ट होगा आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर ही बेस्ट होगा, Load Bearing स्ट्रक्चर बेस्ट नहीं होगा। तो जब भी आप अपने घर को बनाएं तो कॉलम दें, बीम दें, सील बैंड दें, लिंटन बीम दें, इसके बाद स्लैब का कास्टिंग करें, वो आपका घर आपका बहुत मजबूत होगा। तो कभी भी आप घर बनाने को सोचे तो आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर घर बनाएं, ये न कि Load Bearing स्ट्रक्चर बनाएं। तो यही सारी जानकारी थी Load Bearing और आरसीसी फ्रेम स्ट्रक्चर में। इसी प्रकार के सारी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर, लाइक करें और कमेंट करिए। तब तक के लिए आप लोग से लेते हैं विदा, धन्यवाद।